नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Ayurveda and Medicine में। दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर विकास बघेल और आज मैं आपको बताऊंगा दोस्तों अणु तेल के बारे में। दोस्तों यह है अणु तेल। अणु तेल का इस्तेमाल गर्दन से ऊपर होने वाली सभी प्रकार की बीमारियों में किया जाता है। उन सभी में दोस्तों नस्यक्रम के द्वारा अणु तेल का इस्तेमाल किया जाता है और दोस्तों उन सभी बीमारियों को दूर किया जाता है। दोस्तों बहुत सारे ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको आँख, कान, मुख, दिमाग, बालों, गर्दन, जबड़ों आदि में बहुत सारी प्रॉब्लम रहती है। तो दोस्तों उन सभी को अणु तेल का नस्यक्रम लेने की सलाह दी जाती है। दोस्तों इसका इस्तेमाल करने से बहुत सारे लाभ प्राप्त होते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपको अणु तेल के 18 से 22 फ़ायदों के बारे में बताऊंगा। दोस्तों इसके 22 फ़ायदे होते हैं जिनका दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहता है। अगर आप इसे इस्तेमाल करते हो दोस्तों आपको 22 प्रकार के फ़ायदे आपको प्राप्त होंगे। दोस्तों इस वीडियो में साथ ही साथ मैं आपको अणु तेल के कंपोजिशन के बारे में बताऊँगा, इसकी प्राइस के बारे में बताऊंगा और इसे किस समय पे इसका इस्तेमाल करना चाहिए और इसका सही तरीके से इस्तेमाल करने का कौन सा तरीका है, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। दोस्तों बात कर लेते हैं अणु तेल के बारे में। दोस्तों जो अणु तेल होता है वह तीनों प्रकार के दोषों को ख़त्म करता है। अगर दोस्तों आपका शरीर वात वृद्धि वाला है या फिर दोस्तों आपका शरीर पित्त वृद्धि वाला है या फिर दोस्तों आपका शरीर कफ वृद्धि वाला है या फिर दोस्तों आपका शरीर सन्निपातज वृद्धि वाला है, तो दोस्तों ये तीनों प्रकार के दोषों को संतुलित अवस्था में लाता है और दोस्तों स्वस्थ बनाए रखने के लिए हमारे शरीर में बहुत सारा हेल्पफुल रहता है। दोस्तों मेरे पास ये अणु तेल है जो मुल्तानी कंपनी का है। दोस्तों आप इसे किसी भी कंपनी से खरीद सकते हो, जो भी दोस्तों आपको अवेलेबल हो आप इसे वैद्यनाथ, पतंजलि किसी भी कंपनी का खरीद सकते हो। दोस्तों मेरे पास यहाँ पे अणु तेल दो प्रकार से अवेलेबल है, आप दोस्तों इसको किसी भी प्रकार से ले सकते हो। आपको अगर दोस्तों इस फॉर्म में अवेलेबल मिल जाए तो आप इसको ले सकते हो, अदरवाइज दोस्तों अगर आपको इस फॉर्म में मिल जाए तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों इसके अंदर 27 प्रकार की जड़ी बूटियाँ होती हैं, जैसे कि दोस्तों इसके अंदर तवक होता है, साथ ही साथ दोस्तों इसके अंदर सालपर्णी होता है। ऐसे करके दोस्तों इसमें 27 प्रकार की जड़ी बूटियाँ होती हैं जिनको अच्छी प्रकार से पीस कर उसका कल्क बनाया जाता है। फिर दोस्तों उसमें महेंद्र जल, महेंद्र जल कौन सा होता है दोस्तों, जो बारिश का पानी होता है उसे ज़मीन पर गिरे बिना ही किसी बर्तन में इकट्ठा कर लिया जाता है, उसको दोस्तों इसमें मिलाया जाता है और दोस्तों जब अच्छी प्रकार से इसे मिला लिया जाता है तो उस पानी के द्वारा इसका काढ़ा बनाया जाता है। फिर दोस्तों उस काढ़े को छान लिया जाता है और उसमें दोस्तों बकरी का दूध मिलाया जाता है और साथ ही साथ दोस्तों उसमें तिल तेल मिलाकर उसे पकाया जाता है। जब पानी पूरी तरह से पक जाता है तो दोस्तों जो बचा कुचा तेल होता है वो अणु तेल ही होता है। दोस्तों इस वीडियो में आपको अणु तेल के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त होगी, तो दोस्तों प्लीज़ आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि दोस्तों आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं अणु तेल के किस समय इसका इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों अगर आप अणु तेल का इस्तेमाल करना चाहते हो तो आप इसे सुबह उठकर इस्तेमाल कर सकते हो, आप अपने दंत धावन के बाद यानी कि दोस्तों ब्रश करने के बाद इसका इस्तेमाल कर सकते हो, व्यायाम करने के बाद इसका इस्तेमाल कर सकते हो, वमन के बाद भी दोस्तों इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर दोस्तों सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है रात के समय में, रात के समय में नाक के अंदर अणु तेल डालने से सभी प्रकार के वात रोगों में लाभ प्राप्त होता है। दोस्तों अब हम जान लेते हैं अणु तेल जो होता है उसे किस प्रकार डाला जाता है। दोस्तों नाक के अंदर अणु तेल डालने की प्रक्रिया बहुत ही लंबे समय से चली आ रही है।
Ayurveda के अनुसार दोस्तों इसमें बहुत सारे लाभ प्राप्त होते हैं अगर आप दोस्तों नाक के अंदर अणु तेल का इस्तेमाल करते हो। दोस्तों दोस्तों अणु तेल का इस्तेमाल आपको बारिश के समय में नहीं करना चाहिए। दोस्तों अगर आप बच्चे हो या फिर गर्भवती हो तो अणु तेल को इसका इस्तेमाल करने की सलाह नहीं दी जाती है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको ज़्यादा भूख प्यास लगी है तब भी आप अणु तेल का इस्तेमाल ना करें तो ही अच्छा रहता है। चलिए दोस्तों अब हम जान लेते हैं अणु तेल का किस तरह से सही इस्तेमाल किया जाता है, सही तरीका ऐसा कौन सा है जिससे दोस्तों अणु तेल का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों अणु तेल के सही तरीके को जानने से पहले मैं आपको अणु तेल के लाभों के बारे में बता देना चाहता हूँ। दोस्तों इसके बाईस प्रकार के लाभ होते हैं जो अणु तेल से आपको प्राप्त होते हैं, जो कि दोस्तों कुछ इस प्रकार है। दोस्तों अगर आप अणु तेल का इस्तेमाल करते हो तो आपको कभी भी थायराइड की प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको थायराइड की प्रॉब्लम है तो वो भी खत्म हो जाएगी। आपकी दोस्तों स्मरण शक्ति यानी कि दोस्तों आपकी मेमोरी बढ़ेगी। अगर दोस्तों आपके बाल झड़ते हैं या फिर ऐ समय से पहले ही वो बाल पीले पड़ जाते हैं या सफ़ेद पड़ जाते हैं तो दोस्तों ऐसी बीमारी भी आपको कभी नहीं होगी। दांतों के सभी प्रकार के रोग, मसूड़ों की समस्या, लंबाई बढ़ने के लिए दोस्तों कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन होना, नाक की सभी समस्या में दोस्तों अणु तेल का इस्तेमाल करने से बहुत ही ज़्यादा फायदा होता है। दोस्तों अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है, साइनस की प्रॉब्लम यानी कि दोस्तों अगर सर्दियों के समय में आपकी ना, नाक बंद हो जाती है तो, तो दोस्तों अगर आप तो दोस्तों आप अगर आप अणु तेल का इस्तेमाल करते हो तो आपकी जो नाक बंद है उसमें दोस्तों आपको फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों इसका इस्तेमाल सर्दी जुकाम की बीमारी को दूर करने के लिए किया जाता है। अगर दोस्तों आपका गला ख़राब है तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। कान की समस्या में भी दोस्तों इसका इस्तेमाल अच्छी प्रकार से किया जाता है। दोस्तों अगर आपको स्नायु शिथिलता की प्रॉब्लम है तब भी दोस्तों आप अणु तेल का इस्तेमाल कर सकते हो, जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। दोस्तों अगर आप अपना स्टेमिना बढ़ाना चाहते हो, अगर आप अच्छी नींद प्राप्त करना चाहते हो तब भी आप दोस्तों अणु तेल का इस्तेमाल करें तो भी आपके लिए फ़ायदेमंद है। दोस्तों अगर आपकी आंखें फड़फड़ाती रहती हैं या फिर दोस्तों आपको ऐसे में ही सिर में दर्द होता है या फिर आप डिप्रेशन का इलाज करना चाहते हो तो दोस्तों आप अणु तेल का इस्तेमाल करके अच्छी नींद प्राप्त करके अपने डिप्रेशन को, सिर दर्द को ख़त्म कर सकते हो। दोस्तों टॉन्सिल के बारे में तो आपने सुना ही होगा। अगर आप दोस्तों टॉन्सिल को ख़त्म करना चाहते हो तो दोस्तों आप अणु तेल का इस्तेमाल करें तो ही अच्छा रहता है। दोस्तों अगर आप अपनी इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हो तो अणु तेल का इस्तेमाल करें। दोस्तों अणु तेल का इस्तेमाल करने से हकलाहट में लाभ प्राप्त होता है। अगर दोस्तों आपका हार्मोन इम्बैलेंस है या फिर दोस्तों गर्दन में दर्द है तब भी आप अणु तेल का इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों ये इसके बाईस तरीके हैं, बाईस तरीके के फ़ायदे हैं जो कि मैंने आपको अभी बताए हैं। दोस्तों अणु तेल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है होता है। उसकी प्राइस मैं आपको बता देना चाहता हूँ। दोस्तों मेरे पास ये दस एम एल की शीशी है, इसकी कीमत दोस्तों पचास रुपये होती है। अगर दोस्तों आप इसे बीस एम एल की शीशी में लेते हो तो आपको ये नब्बे रुपये के आसपास मिल जाएगी दोस्तों, जो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी। दोस्तों अब जान लेते हैं अणु तेल का सही तरीके से किस तरह इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों अगर आप अणु तेल का इस्तेमाल करते हो तो आपको प्रतिदिन नाक के अंदर दो दो बूंद अणु तेल की डालनी है। ऐसा करने से दोस्तों आपको बहुत सारे लाभ प्राप्त होंगे। दोस्तों याद रखना है जब भी आप अणु तेल का इस्तेमाल करें तो दोस्तों आपको लेट जाना है और नाक के अंदर एक से दो बूंद इसकी डालनी है। दोस्तों जैसे ही आप एक से दो बूंद अणु तेल के आप अपने नाक में डालते हो तो उसे हल्की से हल्का सा खींचना है और जैसे ही दोस्तों आपके अंदर अणु तेल की बूंदें जाएंगी आपका शरीर रोमांच से भर जाएगा। और दोस्तों आपको पाँच मिनट तक लेटे रहना है। पाँच मिनट के अंदर ही दोस्तों आपको सभी प्रकार के जो भी दर्द होंगे, गर्दन में दर्द हो या फिर टॉन्सिल की प्रॉब्लम हो या फिर दोस्तों किसी भी प्रॉब्लम हो, आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम हो दोस्तों, उसमें बहुत ही जल्दी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा आपको। आप दोस्तों सोच भी नहीं सकते आपको कितनी जल्दी इसका फ़ायदा हो जाएगा और आप अच्छी सी गहरी नींद में पहुंच जाओगे और आपको दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप दोस्तों जब सुबह उठ कर देखोगे तो आपका सिर दर्द होगा वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा और दोस्तों आपको कभी भी डिप्रेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सभी को मिल सके। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों सभी को नमस्कार।